Hello students, हम चैप्टर नंबर एट के इम्पोर्टेंट फैक्ट्स के बारे में पढ़ रहे थे ताकि चैप्टर को समझने में हमें दिक्कत ना आए। ये वर्ड्स बार बार इस चैप्टर में आएँगे और हमें इनका पता होना चाहिए, इनका मीनिंग क्या है, इनका यूज किस तरह से होगा चैप्टर में और क्या प्रोसीजर है इनको आ, मतलब रीड करने का। तो उसको हम यहाँ पर स्टडी कर रहे हैं। तो एक और यहाँ पर पॉइंट है न्यूक्लियर मेम्ब्रेन्स। सेल की बात कर रहे थे हम, तो सेल सेल के अंदर एक लिक्विड प्रेजेंट रहता है और उस लिक्विड के अंदर भी एक स्ट्रक्चर होता है जिसे हम न्यूक्लियस बोलते हैं। यानी सेल के अंदर एक स्ट्रक्चर प्रेजेंट है जिसे न्यूक्लियस कहा जाता है, सेल का न्यूक्लियस। वो न्यूक्लियस भी अपने चारों तरफ एक तरह की लेयर्स रखता है, उसे दूसरे तरह की मेम्ब्रेन्स कहते हैं। एक मेम्ब्रेन सेल के चारों तरफ होती है और एक मेम्ब्रेन न्यूक्लियस के चारों तरफ होती है। ये जो न्यूक्लियस के चारों तरफ मेम्ब्रेन होती है इसे न्यूक्लियर मेम्ब्रेन कहा जाता है और ये सेल के लिक्विड से न्यूक्लियस के लिक्विड को बाउंड्री से अलग कर देती है। तो इस तरह से अलग होगी है, इसका फंक्शन अलग होगा, इसके अंदर जो ऑर्गन्स होंगे वो अलग होंगे। तो अब हम बात करते हैं न्यूक्लियोप्लाज्म की। तो हम दो तरह के लिक्विड्स की बात कर चुके हैं, एक लिक्विड जो सेल के अंदर होता है और और एक लिक्विड जो न्यूक्लियस के अंदर प्रेजेंट रहता है। जो लिक्विड न्यूक्लियस के अंदर प्रेजेंट रहता है उसे न्यूक्लियोप्लाज्म कहा जाता है। The liquid substance of the nucleus is termed as nucleoplasm. तो यहाँ पर ये हम बात कर चुके हैं। उसके बाद हम प्रोटोप्लाज्म की बात करते हैं। प्रोटोप्लाज्म जो लिक्विड सेल के अंदर होता है और जो लिक्विड न्यूक्लियस के अंदर होता है वो अलग-अलग होते हुए भी उनके जो केमिकल कंपोजिशन है वो लगभग एक जैसी पाई जाती है। इसी एक जैसी कंपोजिशन की वजह से उनको एक कॉमन नेम दे दिया जाता है कोलेक्टिवली, जिसे प्रोटोप्लाज्म कहते हैं। साइटोप्लाज्म यानी कोशिका द्रव एंड न्यूक्लियोप्लाज्म यानी नाभिकीय द्रव, वो दोनों कोलेक्टिवली क्या कहलाते हैं? प्रोटोप्लाज्म कहलाते हैं। Prokaryotic cells, the cells having nuclear materials without nuclear membrane are termed as prokaryotic cell. Prokaryotic cells क्या होते हैं? The cells having nuclear material without nuclear membrane.
कुछ सेल्स ऐसी होती हैं जिनमें न्यूक्लियस के चारों तरफ न्यूक्लियर मेम्ब्रेन प्रेजेंट नहीं होती, यानी उनको हम सिंपल स्टडी से नहीं बता सकते कि वो न्यूक्लियस प्रेजेंट है भी या नहीं। यानी प्रोकैरियोटिक सेल बहुत ही पुराने टाइप की सेल है जिनमें न्यूक्लियस अच्छे से डिफाइन नहीं होता, यानी देखते ही नहीं बताया जा सकता कि न्यूक्लियस प्रेजेंट है या नहीं है। उसके लिए हायर स्टडी की हमें ज़रूरत पड़ती है। तो इस तरह की जो सेल होगी वो प्रोकैरियोटिक सेल कहलाती है। अब हम बात करते हैं यूकैरियोटिक सेल्स की। The cells having well organised nucleus with a nuclear membrane. Eukaryotic cell advance type की सेल होती हैं जिनमें न्यूक्लियस वेल ऑर्गेनाइज्ड होता है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन प्रेजेंट रहती है और इस तरह की जो सेल होगी उसे हम यूकैरियोटिक सेल कहते हैं। डिफरेंट ऑर्गेनिज्म जो हम अपने आसपास देखते हैं, जो हम देख सकते हैं अपनी आई से, वो सभी के सभी यूकैरियोटिक सेल टाइप से बने होते हैं। वैक्यूल्स, सेल के स्ट्रक्चर की अगर बात की जाए तो उसमें बहुत सारी एम्प्टी स्पेसेस होते हैं जिन्हें वकल्स कहते हैं। The empty structure in the cytoplasm are called vacuoles. उसके बाद हम बात करते हैं प्लास्टिड की। प्लास्टिड एक नेम है जो ज़्यादातर प्लांट सेल में पाया जाता है। Small coloured coloured body present in plant cell are called plastid, यानी ये एनिमल सेल में प्रेजेंट नहीं होता, ये बात ध्यान रखने की है। Plastid present in plant cell, coloured portion होता है जो सेल का होता है। उसके बाद हम बात करते हैं क्लोरोप्लास्ट की। Green plastid present in plant cell are called chloroplast. अभी अभी हमने ग्रीन कलर के छोटे-छोटे पार्ट्स की बात की थी जिनको प्लास्टिड कहा था, और वो प्लांट सेल में प्रेजेंट रहते हैं, उन्हें क्लोरोप्लास्ट कहा जाता है। इनका काम होता है सनलाइट को एब्जॉर्ब करना और फोटोसिंथेसिस में हेल्प करना। उसके बाद यहाँ पर आता है chromosomes. Chromosomes are threaded like structure, thread like structure present in nucleus of cell. ये थ्रेड लाइट यानी धागे की तरह की शेप होती हैं जो किसी भी सेल के न्यूक्लियस में प्रेजेंट होती हैं, और इस ये काम आता है नई जनरेशन को डेवलप करने में, यानी इसकी हेल्प से एक सेल के गुण दूसरे सेल में जाते हैं। ओके, तो यहाँ तक हम पढ़ते हैं, उसके बाद हम आगे टेक्स्ट बुक से पढ़ेंगे। Okay, all the best.